140 करोड भारतियों के सोक सम्रधी और संदुष्ट के लिए निरंतर साधनारत दुनिया के सबसे लोगप्रिय राजनेता और भारत के स्थी प्रधान मंत्री आधनिया स्थी नरेंद्र मोदी जे प्रदेश के मानने राज्यपाल आधनिया स्रेमती आनंदी वेन पटेल जे देश के मानने रक्षा मंत्री आधनिया सी राजनाज सिंग जी उत्तरप्रदेश सरकार में मेरे बरिष्ट सहयोगी उपमुख्य मंत्री द्वै सी केशो परसाथ मोर्या जी सी बरजेश पाठक जी विधान सभा के मानने अध्यक्स से सतेश महना जी विधान परिशत के मानने सभापती मानने कुमार मानवेंद्र सिंग जी बारते जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्स चौदरी भुपेंद्र सिंग्जे आज के समारों में विभिन देशों के सम्मानित राजदोत और हाई कमिस्नर केंद्रिय मंत्री मंदल के सभी मानने मंत्री गान सासन प्रसासन से जुड़ेवे सभी अधिकारीगान मीडिया के बंदुगान और उत्तर प्रदेश पर विश्वास जताने वाले देश और दुनिया से आएवे उद्योग जगत के सभी प्रतिष्ठित निवेशक और उद्यमी बंधों मैं सबसे पहले देश क्यादनिय प्रधान मंत्री जी का पांच सदी केंटजार को समाप्त करने और अभी हाली में UAE में आबुदापी में दुनिया का पहला भारत का मंदिर अस्थापित करने के लिए आज के इस ग्राउंड ब्रेकिंग सरेमनी आयोजन के उसर पर उत्तरप्रदेश आगमन पर हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ प्रकृति प्रमात्मा और प्रतिभा की पूर्ण भूमी उत्तरप्रदेश कि जनता अपने इस चौथे ग्राउंड ब्रेकिंग सरेमनी के भब्यायोजन के उसर पर आप सभी का हिर्दै से स्वागत और अविनंदन करती है हम सभी का स्वाग्य है आज जब भारत अमरित काल में प्रवेश कर चुका है तब इस एथ्यासी कालखंड में हम सभी साक्सी और सेभागी बन पा रहे हैं और हम सभी का स्वभग्य है कि भारत के अम्रित काल के सार्थी के रूप में हमें प्रधान मंत्री से नरेंदर मोदी जी का S.C. मार्ग दर्शन और नित्रत्व प्राप्त हो रहा है मुझे याद है वर्स 2018 के प्रथम इन्वेस्टर समिट के दौरान आदर्णिय प्रधान मंत्री जी ने इसी प्रदेश की राजधानी लखनों में कहा था कि यूपी में वैल्यूज है वर्च्यूज है लेकिन अब बदले वे समय में वैल्यू एडिशन की ज़्यादा आओ सिकता है सिर्फ वर्क कल्चर से ही नहीं सिर्फ बिजनेस कल्चर से में ही नहीं बलकि हर छेत्र में यूपी की जो कोई स्टेंट है उसमें वेल्यू एडिशन की बहुत जरुवत है आज छे वर्स बाद मुझे एक कहने में प्रसंता हो रही है क्या दन्य प्रधान मंत्री जी के इन सब्दों को आत्म साथ कर उत्तर प्रदेश ने अपनी नीतियां बनाई जिसके पेड़ाम सरूप आज छे वर्स के भीतर ग्राउंड ब्रेकिंग सरेमनी का यह चोथा संस्करण आयूजित हो रहा है हम सब जानते हैं कि निवेश के बारे में और अध्योगिक निवेश के बारे में भारतिय मनीशा क्या कहती आई है आचार्य कोटिल्य ने कहा था कि आर्थिक सम्रिदी के लिए तीन तत्तों पर विसेज ध्यान देने की आउस्सकता है पहली भूमी दूसरी जनसंख्या और तीसरी पूंजी मुझे कहते वे गौरव के अन्भूती हो रही है कि तीनों तत्तव आज उत्तर प्रदेश में प्रचूर मात्रा में उपलब्द है मुझे याद है वर्स दोजार अठारा में जो हमने यूपी इन्वेस्टर समिट का एउजन किया था उस शुरुवाती चर्ण में भी आपने प्रदेश पर विश्वास जताया और प्रणामत चार लाग अठाईस अजार करोड़ पे के निवेस के प्रस्ताव उत्तर प्रदेश को प्राप्त होए थे आदनिय प्रधान मंत्री जी की पेना और आप सभी के सयोग से मात्र पांच महा में यानि जोलाई 2018 में पहली ग्राउंड ब्रेकिंग सरिमनी आयुजित की गई जिसमें 61,700 करोड़ उपे के निवेस वाली प्रयोजनाओं का सुभारंब किया गया सकारात्मक प्रवेस के बीच जोलाई 2019 में दूसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सरिमनी का आयुजित किया गया जिसमें 67,000 करोड़ उपे के निवेस के प्रस्ताओं का सुभारंब के साथ आयुजित संपन हुआ इन निवेस प्रयोजनाओं में लाखों नौजवानों को नौकरी और रोजगार का सिर्जन हुआ कोविट कालखंड के बाबजूत तीसरा ग्राउंड ब्रेकिंग समारो अन्य दो संस्क्रणों की तुलना में और भी भव्य था जिसमें 80,000 करोड़ उपे की प्रयोजनाओं का सुभारंब क्या गया इन सभी प्रयोजनाओं के माध्यम से प्रदेश के लाखों नौजवानों के लिए नौकरी और रोजगार की संभावनाएं आगे बढ़ी दस से बारह फरवरी 2023 के बीच आयोजित ग्लोबल इन्वेस्टर समीट की अभूतपूर सभलता से आप सभी सुपरचित हैं और उसके से भागी रहे हैं देश और दुनिया के उद्योग जगत ने हम पर विश्वास जताया हमारी नीतियों पर भरोसा दिखाया आदने प्रदान मंत्री जी की पेना को आत्समात किया और उत्तरब्रदेश को अब तक लगभग 40 लाग करोड़ उपे की निवेश के प्रस्ताव पराप्त हुए है आज इनी प्रियासों को धरातल पर उतारने का उत्सो है आज प्रदान मंत्री जी के करकमलों से 10 लाग 11,000 करोड़ उपे की परियोजनाओं का भूई पूजन आज यहाँ पर संपन होने जा रहा है नया उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश से अब उत्यम प्रदेश बनकर भारत के ग्रोथ इंजन के रूप में विक्सित भारत के संकल्प में एक विक्सित उत्तर प्रदेश बनने की और अग्रसर है पहली groundbreaking ceremony 61,000 करोड के निवेश प्रस्ताओं का क्रियानिवन कराने वाला उत्तरप्रदेश आज GBC 4 में 10,000,000 करोड पे से धिक के निवेश प्रस्ताओं का groundbreaking कर रहा है या transformation या बदलाव यह speed आपके विक्सित भारत के इस विक्सित उत्तरप्रदेश की नई पैचान है आपके सयोग से किर्यानिवित हो रही यह प्रियोजनाएं न केवल उत्तरप्रदेश बलकि पूरे देश के विकास में में तुपूर्ण भूमिका निभाने वाली है आज के इस GBC फोर में न केवल अध्योगी की करण को गती मिलेगी बलकि प्रदेश के 34 लाग सेधिक युवाओं के लिए नौकरी और रोजगार की आउसर भी प्रदान करने का एक अद्बुच छण होगा उत्तरप्रदेश जिसके नाम से 2017 और 2014 के पहले लोग घबराते थे आने से कत्राते थे आज वह वही यूपी यानि Unlimited Potential और यह नए भारत का नया उत्तरप्रदेश आज अपनी प्रतिभा और Potential को पैचान कर सुरक्सा, सुसासन और विकास से जुड़ चुका है देश की दूसरी बड़ी अर्थ विवस्ता की रूप में देश की अर्थ विवस्ता में नौ तसम्लब दो प्रिस्द का योगदान कर रहा है हमारा राज्य आजने प्रधान मंत्री जी के कुसल मार्ग दर्सन और नित्रतों में आत्म निर्भरता के लक्षय को प्राप्त कर अपनी पैचान ससक्त कर रहा है उत्तरप्रदेश के ट्रांस्फोर्मेशन से आप सभी सुपरचित हैं देश का पचपन प्रिसत एक्सप्रेश वे इसी प्रधेश में है सबसे बड़ा रेल और रोल नेट्वर्क भी यहीं पर है इस्टन एंड वेस्टन डेडिकेटेट फ्रेट कोरिडोर का जंक्सन इसी उत्तरप्रदेश में है और सबसे ज़्यादा एयरपोर्ट वाला प्रदेश भी उत्तरप्रदेश ही है चित्रकोर्ट लिंक एक्सप्रेश वे बनने जा रहा है अभी हाली में पुर्वांचल एक्सप्रेश और आग्रा लखनो एक्सप्रेश वे کو जोड़ने के लिए निया एक्सप्रेश वे बनाने का निर्णे लिया है ये Expressway राज्य के कोने कोने से मैं manufacturing के केंदरों को निरवाद connectivity प्रदान कर रहे हैं हमारी तैयारी है कि अगले वर्स की सुरुवात में जब आप प्रियाग राज महाकुम मैसनान के लिए आएं तो गंगा Expressway का सुकत अनुभाव आपको प्राप्त हो सके आज उत्तरप्रदेश में जल, थल और नव की बेहतरीन कनेक्टिविटी है हम सब सौभा के साली हैं कि आदनिय प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सन और नित्रित्तों में उत्तरप्रदेश अब लैंड लॉक्ट स्टेट के बंदन को समाप्त कर वारानसी से हल्दिया तक पूर्वी बंदरगा से जल मार्ग से जुड़ चुका है और आदनिय प्रधान मंत्री जी के इमार्ग दर्सन में उत्तरप्रदेश ने इन लैंड वाटरवे अथॉर्टी का कठन भी किया है इस ऑप डूइँक बिजनेस और लीड रैंकिंग में हम अचीवर स्टेट हैं यहाँ लैंड भी प्रयापत है बिजली भी भरपूर है न मैन पावर की कमी है न विल पावर का भावी इस ऑप डूइँक बिजनेस? निवेश मित्र पोर्टल निवेश सार्थी पोर्टल इंसेंटिब बॉनिटरिंग सिस्टम के साथ ही प्रदेश की इन्वेस्मेंट फ्रेंट्री पॉलिसी का प्रणाम है कि आज हर निवेशक यहां आना चाहता है इसमें हर एक ब्रक्ति की जवाब देई है और नीतियों में पारदिर्स्ता भी उत्तर प्रदेश हर निवेशक का सम्मान करता है अब तो लोग कहने लग गए हैं कि सुरक्सित निवेश यानि उत्तर प्रदेश एक अविनों प्रियास करते वे हमारी सरकार ने प्रदेश में FDI और Fortune Global 500 कमपनियों के निवेश को आकरसित करने के लिए भी एक समर्पित नीति घोसित की है किसी भी राज्यदारा बड़े पैमाने पर बैस्विक निवेश को आकरसित करने का या अपनी तरह से पहला प्रियास है इसका लाब भी आप लोग अवस्य लेंगे इस विश्वास के साथ आज के इस कारिकरम में आदनिय प्रधान मंत्री जी ने देश को 5 ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी बनाने का जो लक्स देश्वासियों के सामने रखा है हम सब जानते हैं पिसले 10 वर्स में हमारा देश 11 अर्थ विवस्ता से पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता के रूप में स्तापित हुआ है और आदनिय प्रधान मंत्री जी के नित्रतों में उनके तीसरे कारिकाल में बारत दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थ विवस्ता बनेगा इसमें किसी भी प्रकार का कोई संदेख किसी को नहीं लेकिन हम सब जानते हैं कि यहाँ मोदी जी की गारंटी है इस पर यूपी को भी यकीन है और पुरा भारत पुरी मजबूती के साथ उनके साथ खड़ा है इस संकल्प से जुड़ते वे उत्तरप्रदेश ने स्वयम को वन टिलियन डालर की एकॉनोमी के अर्थ विवस्ता बनाने का लक्से भी रखा है इसके लिए हमने स्किल और स्पीट पर फोकस किया है आधने प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्सर का मार्ग दर्सन हमें प्राप्त हो रहा है और आपका सयोग मिलता रहा तो ये लक्स निश्चिती सिद्ध होगा ये भूमी बगवान स्री राम की है गोबेश्वर स्री कृष्ण की है बावा बिश्वनात की है रिसी मुनियों की किरपा भूमी है मा गंगा यमनार सरद्यू जैसी नतियों का असरिबात भी इस भूमी को प्राप्त हुआ है ये धन्य भूमी है फून्य भूमी है ये उद्यम और उद्यमता की भी भूमी है आज उत्तरप्रदेश भारत के श्रम सक्ति पुंज को एक अर्थ सक्ति पुंज के रूप में बनानिय क्यूर अग्रसर हुआ है आज हम आधनिय प्रधान मंत्री जी की पेणा और उनके नित्रित्व में जो कुछ भी कर पा रहे हैं यहां उनका अश्रिवाद है उनका मास मार्ग दरसन है और उत्तरप्रदेश भारत के ग्रोथ इंजन बन्यक्यूर अग्रसर तेजी के साथ अग्रसर है मैं आज के इस ग्राउंड ब्रेकिंग स्रेमनी का जो चतुर्त संस्कन आज यहां पे संपन्न होने जा रहा है इस उसर पर एक बार फिर से आधनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दै से विनंदन करता हूँ उनका आभार व्यक्त करता हूँ और उन्हें इस बात के लिए अस्वस्त करता हूँ कि उत्तरप्रदेश के लिए उनका जो विजन है वह हम सब का मिसन है और उस मिसन को हम लोग लक्से तक पहुंचा करके रहेंगे इस विश्वास के साथ मैं अपनी बाणी को बिनाम देता हूँ धन्यबाद जैहिन